सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग सर कैसे होती है? सब इंस्पेक्टर क्या एसएचओ बन सकता है? एसएचओ में और सब इंस्पेक्टर में क्या फ़र्क होता है? इसकी ट्रेनिंग कैसे होती है? इसको क्या क्या सिखाया जाता है? सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग के दौरान क्या हम भर्ती हो उसके तो हो सकते हैं किसी और महकमे में, क्या हम किसी और महकमे में जा सकते हैं, क्या हम किसी और महकमे में रिटन टेस्ट दे सकते हैं, इंटरव्यू दे सकते हैं? सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग का मकसद क्या होता है? सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग के बगैर इसको क्या पोस्टिंग नहीं मिलती? क्या ट्रेनिंग ज़रूरी है? ट्रेनिंग सुना है बहुत सख्त होती है, ट्रेनिंग में बच्चे भाग जाते हैं, क्या ये सब बात दुरुस्त है सर? ट्रेनिंग के दौरान में सब इंस्पेक्टर को क्या तनख्वाह मिलती है? क्या उसने घर से कोई पैसे देने होते हैं? उसकी फ़ीस क्या है? उसकी ट्रेनिंग का सिलेबस क्या होता है सर? वो सिलेबस कहाँ से मिलेगा? सिलेबस की किताबें कहाँ होती हैं? इस तरह के आप मुख्तलिफ सवाल मुझसे करते हो। तो भाई मैंने सोचा कि मैं सब इंस्पेक्टर की आपको वीडियो बना कर दे देता हूँ, उसमें आपको सारा तरीकाकार बता देता हूँ कि सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग के दौरान आपने किन किन मराहल से गुजरना होता है और क्या क्या करना होता है। मैं हूं जी रज़ा बुखारी और आप देख रहे हैं bukhari speaks YouTube channel. इस चैनल पे मैं व्यूअर्स आपके लिए service oriented, career oriented videos बनाता हूं, जिसमें मैं आपको मुख्तलिफ महकमों में जॉब्स हासिल करने के लिए जो एग्जाम्स होते हैं उसके बारे में मैं आपको ट्रेंड करता हूं, मैं आपको how now देता हूं, मैं आपको चीज़ें बताता हूं। इसके साथ साथ व्यूअर्स मैं अपनी ऑनलाइन अकेडमी भी चलाता हूं, Online Classes भी चलाता हूं, आपको Online Classes में तैयारी करवाता हूं। उसके बाद फिर आप कामयाब होकर मुख्तलिफ सर्विसेज का आगाज़ करते हो। बहुत से मेरे स्टूडेंट्स हैं जो मुख्तलिफ महकमों में काम कर रहे हैं और पूरे पाकिस्तान से बच्चे Online Classes मुझसे लेकर तैयारी कर रहे हैं और अपना फ्यूचर सिक्योर कर रहे हैं। अगर आपका इरादा हो मुझसे व्हाट्सएप ज़रूर कर दीजिएगा। उसके साथ साथ मैं वकील भी हूँ जी, by profession, by law, law भी मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मेरे साथ बहुत से जूनियर मेरे वकील अटैच हैं। हम लोग रोज़ाना अदालतों में मुख्तलिफ़ लोगों के मुख्तलिफ अमूर भी निपटाते हैं। अगर आपका कोई मसला मुझसे राब्ता कर सकते हैं। Thank you very much. आते हैं जी मौजू की तरफ। तो सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग जो होती है उसका मकसद क्या होता है? तो देखिए, सब इंस्पेक्टर की जो ट्रेनिंग है उसका मकसद यही होता है कि उसको महकमे की फेमिलियरिटी दी जाए, महकमे में उसको फेमिलियर किया जाए कि महकमे में उसने रह के कैसे कैसे काम करना है, उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, उसकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, लाइबिलिटीज़ क्या हैं, उसके ऊपर जिम्मेदारियां क्या हैं, उसने क्या क्या करना है। एज अ सब इंस्पेक्टर दो रैंक दो स्टार उसके दो पिप उसके कंधे पे लगे होते हैं। उन दो पिप्स की उसने ऑनर, इज्जत, प्रेस्टीज कैसे रखनी है और कैसे उसने काम करना है। उसके साथ साथ उसने महकमे की मुख्तलिफ ब्रांचेज़ में कैसे काम करना है, बतौर ऑपरेशन Police कैसे काम करना है, बतौर इन्वेस्टिगेशन Police कैसे काम करना है, सीआईए में कैसे काम करना है, एंटी कार लिफ्टिंग में कैसे काम करना है, स्पेशल ब्रांच में कैसे काम करना है, आईबी में कैसे काम करना है और इंटेलिजेंस में कैसे काम करना है।
इसके साथ साथ ट्रैफिक में, मोटरवे Police में, यानी Police के जितने विंग हैं वहाँ पे उसने कैसे कैसे काम करना है, कैसे कैसे ड्यूटी देनी है, उसके रैंक की जिम्मेदारियाँ क्या हैं, उसके इख्तियारात क्या हैं, ये सारा का सारा कुछ उसको ट्रेनिंग के दौरान बताया जाता है। और ट्रेनिंग करवाने का मकसद भी यही होता है कि उसको महकमे की इन सारी चीज़ों का how no दे दी जाए। ट्रेनिंग सेंटर कहाँ कहाँ पे हैं जी, ये बहुत से बच्चे सवाल करते हैं। तो देखिए, सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग जो है वो लाहौर में होती है जी, Police Training College चूंग लाहौर, वहाँ पे उसकी ट्रेनिंग होती है। उसके बाद उसकी ट्रेनिंग होती है जी Police कॉलेज Sihala में। सब इंस्पेक्टर एक अच्छा रैंक होता है, सब इंस्पेक्टर होता है, दो पिप्स होते हैं, एस एच ओ लगाए जाते हैं इनमें से, और according to police rule, according to C R P C, according to Pakistan penal code, यानी Police के जितने लॉज हैं, कानून है पाकिस्तान का, उन सब में दर्ज है कि सब इंस्पेक्टर जो है वो मोहतमम थाना हो सकता है, मोहतमम थाना जो है वो सब इंस्पेक्टर हो सकता है, कम अज़ कम उसका रैंक सब इंस्पेक्टर होगा। ये हर सेक्शन ऑफ लॉ में दर्ज है, लिखा हुआ है, ये बहुत बड़ा रैंक होता है, इसलिए उसकी ट्रेनिंग के लिए मखसूस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं। और जब वहाँ पे कोई बैच ना चल रहा हो, अवेलेबल हो, खाली हो सेंटर, फिर उनको ट्रेनिंग के लिए भिजवाया जाता है। उस वक्त तक उनसे मुख्तलिफ ड्यूटीज़ ली जा सकती हैं और ली जाती हैं। जब तक ये कंफर्म नहीं हो जाती, ये टी एस आई कहलाते हैं जी, ट्रेनिंग सब इंस्पेक्टर। ट्रेनिंग के मॉड्यूल्स कैसे होते हैं जी? क्या सर ट्रेनिंग के दौरान उनको लॉ पढ़ाया जाता है, क्या उनको ट्रेनिंग के दौरान कोई और चीज़ सिखाई जाती है, उनका सिलेबस क्या होता है, इस तरह के आप मुख्तलिफ सवाल करते हो। तो देखिए, सिलेबस उसका जो है वो महकमे में डिस्क्राइब्ड होता है। जैसी जैसी जॉब डिस्क्रिप्शंस ड्यूटीज़ आती हैं उसके मुताबिक उनके ट्रेनिंग मॉड्यूल्स बनाए जाते हैं। उनको लॉ पढ़ाया जाता है, उनको सिखाया जाता है कि लॉ क्या है, उसके साथ साथ उनको सिखाया जाता है कि प्रोसीजर क्या है, प्रैक्टिकल वर्क क्या है, Police प्रैक्टिकल वर्क में पब्लिक डीलिंग क्या है, पब्लिक स्पीकिंग क्या है, ये सारी चीज़ें उनको सिखाई जाती हैं। उसके साथ साथ पूरे पेश होना कोर्ट्स में, कोर्ट्स में मुलजिम के ख़िलाफ़ एविडेंस कलेक्ट करना, Police मिसल तैयार करना, फाइलें तैयार करना, चीज़ें तैयार करना, ये सारा कुछ सब इंस्पेक्टर को सिखाया जाता है। उसके साथ साथ उसको महकमे में रहते हुए एग्जैक्टिव पोस्ट पे काम करना, बतौर सब इंस्पेक्टर, बतौर एस एच ओ काम करना, ये सारी की सारी चीज़ें भी उसको सिखाई जाती हैं। सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग के मॉड्यूल्स इस तरह से बनाए जाते हैं कि इन सब में उसको उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में सारी चीज़ों का पता चल जाता है। और कानून की कुछ अजाफी चीज़ें होती हैं, जैसे कि मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस, जैसे कि इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस, मेडिकल में उसको कैसे करना है, अगर कोई उसको डेड बॉडी मिल गई है, क्या वो कोई बंदा डूब के मरा है, क्या उसको कोई आग के साथ वो हुई है, उसकी ड्रोनिंग हुई है, उसकी फायरिंग के साथ वो उसकी हलाकत हुई है डेड बॉडी की, फायर कहाँ से लगा है, फायर का फासला कितना था, उसके साथ साथ क्या उसको जहर दिया गया, ये सारी की सारी चीज़ें अलग अलग हर हर सिचुएशन के मुताबिक उसको कैसे डील करना है, कैसे टैकल करना है, कैसे होल्ड करना है। उसके साथ साथ फिर जो क्रिमिनल्स होते हैं, उनके जो डाकू हैं, उनकी चेजिंग कैसे करनी है, उनको पकड़ना कैसे है, उनको काबू कैसे करना है, उसके साथ साथ मुलजमान को ट्रेस कैसे करना है, फिर नामालूम जो मुलजमान है, अनट्रेस्ड जो क्रिमिनल्स हैं, उनको कैसे ट्रेस करना है साइंटिफिकली। फिर उसके साथ मोबाइल डाटाज और ये वो सारी चीज़ें आ जाती हैं उसमें ट्रेनिंग में। ये सारी चीज़ें उनको सिखाई जाती हैं कि उनको कैसे हमने लोकेट करना है, कैसे मुलजमान को ट्रेस करना है, कैसे मुलजमान को पकड़ना है, और फिर उनसे जो है वो माल मुकदमा जो है, केस प्रॉपर्टी, वो कैसे रिकवर करनी है, ये सारी की सारी रिकवरीज। फिर उसका उन रिकवरीज को फिर आपने लिखना कैसे, उनको डॉक्यूमेंटेड कैसे करना है, डॉक्यूमेंटेशन कैसे बनानी है, Police फाइल कैसे तैयार करनी है, Police मिसल कैसे तैयार करनी है, ये सारी चीज़ें सब इंस्पेक्टर को प्रैक्टिकली सिखाई जाती हैं, उनसे मिसलें बनवाई जाती हैं, उनसे ये सारे का सारा काम करवाया जाता है ताकि उन्होंने थानों में जाके होल्ड करना होता है, थानों में जाके सही सारा काम करना होता है, बतौर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर काम करना होता है। सब इंस्पेक्टर रैंक जो है वो तीन सौ दो की मर्डर की तफ्तीशें भी करते हैं, क्रिमिनल की, यानी बड़ी बड़ी जो दफात हैं, सेक्शन ऑफ लॉ है, उन सब की तफ्तीश इन्वेस्टिगेशन सब इंस्पेक्टर करते हैं, इसलिए उनको उसके मुताबिक ही ट्रेंड किया जाता है। उसके साथ साथ बहुत से बच्चे सवाल करते हैं कि सर क्या ट्रेनिंग बड़ी टफ होती है, उसमें सुना है बच्चे जो है वो भाग जाते हैं, पता नहीं क्या हो जाता है। देखिए ऐसी कोई बात नहीं है, कुछ भी नहीं होता, कोई ऐसी टफ ट्रेनिंग नहीं है, कोई आज तक ट्रेनिंग में फौत नहीं हुआ, अल्लाह माफ़ करे। आप लोग आसानी के साथ वो ट्रेनिंग कर जाते हो, बड़ा मज़े का काम होता है, बड़ा इंजॉय का काम होता है। आप इससे बिल्कुल ना घबराएं, आप सब इंस्पेक्टर भर्ती हों, ट्रेनिंग में आपको बड़ा मज़ा आता है। मुख्तलिफ इवेंट्स होते हैं, मुख्तलिफ उसमें फिर ट्रेनिंग के दौरान को करिकुलम एक्टिविटीज़ भी होती हैं, मुख्तलिफ आपकी स्पोर्ट्स होती हैं, स्पोर्ट्स गालाज होते हैं, मुख्तलिफ फेस्टिवल्स होते हैं, आपको पूरे का पूरा मौका दिया जाता है। आप अपनी एक्सरसाइज प्रैक्टिस करते हो, उसके बाद फिर आप फायरिंग रेंज पे जाते हो, फिर आप राइडिंग स्कूल में जाते हो, घुड़सवारी करते हो, उसके बाद आपकी स्विमिंग होती है। बड़े बड़े अच्छे इवेंट होते हैं ये सारे के सारे। ट्रेनिंग में सिर्फ पीटी और परेड का थोड़ा सा होता है, वो तो आपकी एक्सरसाइज है, उसमें आपको कुछ भी नहीं होता है, एक्सरसाइज होती है, आपकी बॉडी उसके मुताबिक रवा हो जाती है, उसकी बॉडी उस बॉडी आपकी उसमें एडजस्ट हो जाती है और एक्सरसाइज करते हुए आपकी बॉडी फिट हो जाती है, आपको मज़ा आता है। आप यंग होते हो, एनर्जेटिक होते हो, आपके अंदर एनर्जी होती है, पोटेंशियल होती है, और फिर आपको एक्सरसाइज करने का एक मौका दिया जाता है। फिर आप डिसिप्लिन के तहत आ जाते हो, यानी डिसिप्लिन में रहते हुए आप अपनी एक्सरसाइजेज करते हो, अपनी बॉडी को उसके मुताबिक बना लेते हो, बड़ा मज़ा आता है, एंजॉय करते हो आप। फिर मुख्तलिफ आपस में मुकाबले होते हैं मुख्तलिफ प्लाटून्स के, मतलब जितनी प्लाटून्स होती हैं अप्रॉक्सीमेटली थर्टी तीस जवान होते हैं एक प्लाटून में, उसका एक कमांडर होता है, उसका एक टीचर होता है, उस्ताद होता है, वो सब कुछ सिखाता है। लॉ के टीचर्स अलग होते हैं, ऑब्स्टेकल्स के टीचर्स अलग होते हैं, परेड के टीचर्स अलग होते हैं, पीटी के टीचर्स अलग होते हैं, उन सब की ड्यूटीज़ होती हैं, वो आपके साथ अटैच होते हैं, आपको हर चीज़ सिखाते हैं, डिसिप्लिन सिखाते हैं, आपको उठना बैठना चलना फिरना सिखाते हैं, आपके टीचर होते हैं, उस्ताद होते हैं। तो इस तरह से आपको बड़ा मज़ा आता है, आपकी एक लाइफ का एक पैटर्न बन जाता है, आप एक डिसिप्लिन में आ जाते हो, फिर आप हर चीज़ को एंजॉय करते हो। तो ट्रेनिंग में ऐसा कुछ नहीं होता, ट्रेनिंग ईजी होती है, आसान होती है, मज़े की होती है। उसके बाद ही सब इंस्पेक्टर को भी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की तरह या दीगर Police अफसरान की तरह असलहे का इस्तेमाल सिखाया जाता है। पूरे का पूरा असलहा, उसको खोलना जोड़ना, असलहे के बारे में how no हर किस्म का वेपन, छोटा weapon, short range, long range weapons, उसके बाद जी थ्री और उसके बाद एस एम जी, उसके बाद ए के फोर्टी सेवन क्लाशनकोफ आप जिसको कहते हैं, उसके बाद पिस्टल्स हैं मुख्तलिफ, ग्लॉक है, ब्रेटा है, इन सब के बारे में उसको सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है, फिर उनसे प्रैक्टिकली फायरिंग भी करवाई जाती है। इसी तरह से सब इंस्पेक्टर जो होता है वो एक अच्छा रैंक होता है, उसको हर किस्म की ये चीज़ें सिखाई जाती हैं, पढ़ाई जाती हैं और फायरिंग रेंज उस पर जाके, बट भी उसको कहते हैं, बट्टों पे जाके उसको फायरिंग करवाई जाती है, फायरिंग रेंज में जाके। उसके बाद फिर उसको राइडिंग स्कूल में भिजवाया जाता है, वहाँ पे उनकी राइडिंग होती है, उसके बाद उनकी स्विमिंग होती है, यानी बहुत अच्छी तरह से उनकी ट्रेनिंग होती है। तो असलहे की सारी की सारी ट्रेनिंग भी उनको करवाई जाती है। सब इंस्पेक्टर को व्यूअर्स इस तरह से ट्रेन किया जाता है कि वो थानों में जाके इंडिपेंडेंटली एसएचओ के तौर पे भी काम कर सके, ऑफिसर मोहतमम थाना। तो इस तरह से उनको ट्रेंड किया जाता है। अच्छा जी, उसके बाद फिर पूछते हैं जी इनकी ट्रेनिंग का ड्यूरेशन। इनकी ट्रेनिंग का ड्यूरेशन जो है वो एक साल होता है जी, प्रोबेशनल कोर्स इसको कहते हैं। तो प्रोबेशन पीरियड या प्रोबेशनल कोर्स जो है वो एक साल का होता है जी। एक साल में इनको मुख्तलिफ चीज़ें सिखाई जाती हैं। अच्छा व्यूअर्स, इनकी जो ट्रेनिंग होती है उसमें तीन माह का एलीट का कोर्स भी एक शामिल होता है, ओरिएंटेशन या ओरिएंटेशनल कोर्स उसको कहा जाता है। एलीट ट्रेनिंग स्कूल बेदियाँ लाहौर में वो करवाया जाता है। उसमें नौ महीने ये Police Training College Sihala में ट्रेनिंग करते हैं। वहाँ पे उनका सारा पीटी परेड और लॉ शॉ और वो हर चीज़ पढ़ाई जाती है, उनको सिखाई जाती है, राइडिंग शाइडिंग। उसके बाद जब ये एलीट की ट्रेनिंग करने के लिए आते हैं तो वो फिर लाहौर में आ जाते हैं, बेदियाँ में, बेदियाँ लाहौर स्कूल बेदियाँ में एलीट का वहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर है, वहाँ पे उनको एलीट की ट्रेनिंग भी तीन महीने करवाई जाती है। तो ये थी जी मेरी आज की वीडियो सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग के बारे में। बहुत से आप सवाल करते थे, उन सवालों के तमाम जवाब मैंने आपको दे दिए। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं किसी अगली वीडियो में नए मौजू और नए टॉपिक के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय। पाकिस्तान जिंदाबाद।